चट्री समाच के लोगों ने बीजेपी कारेयले के किया घिराओ मंत्री के माफी मांगने के बाद भी लोग आक्रोसित कहा मंत्री का स्थीफा ही एक मात्र विकल्प खाद मंत्री बिशाहुलाल सिंग के छत्राडी महिलाओं को लेकर दिये गए भड़काओ बयान को लेकर मंत्री द्वारा माफी मांग लेने के बाद भी अभी मामला सांत नहीं हुआ है शैडोल में मंत्री के विरोध में आज छत्री समाच के लोगों ने भाजपजिला कारयले का घेराओकर मंत्री को माफ नहीं करने पर अड़े रहे विरोध करताओं का कहना है कि माफी मांग लेने बस से बात नहीं बनीगी उनके इस बेतुके बयान से चत्राडी महिलाओं के सम्मान को ठेस पहुची है जिससे मंत्री को अपने पत्स से इस्तीफा देना होगा तब ही मामला सांथ होगा कि मांग को लेकर अड़े हुए है बीते दिन अनुकपुर जिले के एक समाजिक संगठन द्वारा महिलाओं के सम्मान कारिकरम में मुख अतिती के रूप में आये खादि मंत्री द्वारा मंच से चत्राडी महिलाओं को लेकर दिये गए भड़काओ बयान के बाद परदेश भर में हुए विरोत के बाद मंत्री बिसाहुलान ने माफी मांग ली हो लेकिन शेडोल में चत्री समाज के लोगे ने मंत्री को माफ नहीं किया बलकि उनका विरोत करते हुए भाजपा कारयले का घेराओ कर लिया विरोत करताओं का कहना है कि माफी मांग लेने बस से बात नहीं बनेगी उनके इस बेतुके बयान से छत्राणी महिलाओं सम्मान को ठेश पहुची है जिससे मंतरी को अपने पस से स्थीफा देना होगा तभी मामला सांथ होगा कि मांग को लेकर अरे हुए हैं वहीं इस पूरे मामले में भाजपा जिलाद्यक्ष ने भाजपा कारेले का घेराओं की बात को सिरे से खारिच करते हुए मंतरी की पैरवी करते हुए भाजपा हिंदू की पार्टी है इस पार्टी में महिलाओं का सम्मान किया जाता है की बात कही साथ ही उन्होंने छत्री समाज के लोगों द्वारा प्रदेश अद्देश के नाम दिये गए ग्यापन को उपर तक पहुचाने की बात कही देखी हम लोग ने आज बिजेपी करेले का घेराओं इसलिए किया है कि जो बिसाहुलाल जी है वो मद्विनेश के मंत्री जी हैं जिस तरह से नों ने आपति जिनक बात चत्री समाज की शत्राणियों को कहा है ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है और इस तरह की जो भड़काओ भाशन उनने दिया और आपति जिनक माशन दिया उसका हम लोग पुर्जोर वियोद कर रहा हैं दूसरी बात कि उन्हों ने जो भी माफी नामा मांगा ऐसा सुनने माया है लेकिन एक छोटे कमरे में बैट करके और कहीं भी उन्होंने माफी नामा मांग लिया ये बरदाश की योग नहीं है स्टीफा ही एक अन्तिम विकल्प है उनका स्टीफा ही एक विकल्प है क्योंकि इस तरह के लोगों को हम लोग परदाश नहीं करेंगे इसलिए हम लोग आए वह करेंगे कि कोई अगय नहीं किया गया था और भारती जन्ता पार्टी थो छिन्दू समाज की पार्टी है और फुटं की पार्टी है और आप सब भी हमारे परिवार के सदत्स graphии में जित्ते लिए हिंदुस्ताणी हैं हिंदू हैं सब भाई-बाई है और उन्हें को घिराओ नहीं किया उन्हों नहीं हमारे पृदेश अध्यक नाम से पत्र दिया है और खेद वेक्ष है तो उसके लिए हम लोग उनको प्रदेश अद्यक जी को पत्र भेज रहे हैं और जहां तक मंत्री जी का सवाल था तो उन्होंने साइद माफी में मांगी लिकित और प्रदेश नित्रित के पास हम बेजेंगे फिर उनके बाद उनका निर्णा है कि वो क्या करते हैं और वो लोग जैसा बताएंगे तो हम भारती जन्ता पाटी हमेशा अपने मात्र सक्तियों के सम्मान के लिए हमेशा आगे रहती है महिलाओं के सम्मान के लिए हमेशा आगे रहती है और मंत्री जी का भी कहना है कि भाई इस ब्यान को हमारे तोड मरोड के दिखाया गया इसमें क्या सत्ता है यह तो प्रदेश अ नेताओं का बात करके उनसे पूछ कर फिर जो नेड़ना होगा आप सभी के सामने आ जाएगे बहुत बहुत धन्यवादा